यह देखे इसकी अच्छी जांकी है यह देखे यह जन्मास्थमी पर इसकी अच्छी जांकी लगे यहाँ पर कृष्णा जी माखन जो रहा है मैं आपको जन्मास्थमी पर कुछ सुनाना जाहती हूँ जन्मास्थमी पर कृष्णा जी का बर्डे होता है 5000 एयर पहले की बात है मतुरा का जाजा था वो बहुत अत्याचारी था उसका नाम था कंच बहुत अत्याचारी था वो इतना अत्याचारी था कि उसने अपने पापा का पापा अग्रिशेंद को भी जेल में डाल देता जो उसकी बात नहीं मानता था उसको वो जेल में डाल देता था वो बहुत अत्याचारी थी कंच के एक बहन थी उसका नम था देवकी कंच ने देवकी का विवा अपने मित्र वाशू देव से किया कंच अपनी बहन देवकी एको उसके ससुराल ले जा रहा था तब ही वहां से आकाश वाड़ी हुए एकी जिस बहन को तुम इतने प्यार से उसके ससुराल ले जा रहे हो उसी का आठवा पुत्र तुम्हें मार देगा तो कंच बहबीत हो गया कंच ने कंच ने वाशू देवकी और वाशू देव को जेल में डाल दिया फिर जित्ते भी सेवन पुत्र हुए देवकी और वाशू देवकी कंच ने उसको मार दिया तो फिर जब आठवा पुत्र हुआ वो क्रिष्णा जी हुए जैसे ही क्रिष्णा जी वैसे ही सारे दर्वाजे खुल गाए सारे पहरे दाड़ सो गए जेल भी खुल गई कंच भी चो गया था तो वाशू देव ने क्या किया कि क्रिष्णा जी को टोकरी में रख दिया एक टोकरी में रख के नंद भवन याशोधा महिया के पास और नंद जी के पास चोड़ आए वहाँ पे क्रिष्णा जी का जीवन बहुत अच्छा चल रहा था कभी वो किसी का माखन जो राते थे तो गोप्यां जो थी वो बताते थे मैया ये शुदा क्रिष्णा जी को टैंड देदी थी ये देखिए ये याँपे देदी देदी ये इनके कान पकड़े हुआ है फिर धीरे धीरे कृष्णा जी बड़े होते गए तो कृष्णा जी ने कृष्णा जी ने कंज को मार दिया इसका व्रद कर दिया कृष्णा जी ने मैं आपको जनमास्टमी पर ये संदेश देना जाती हूं एक ही जिते भी हमारे फैस्टिवल सेंहोली दिवाली वह हम सब को मिलकर बनाना जाए हिंदू से मुसल्मान जिते भी हैं तो हम लोगों को मिलकर बनाना जाए इससे हम लोगों का प्यार बढ़ता है वहां पे मंदर भी साचते हैं जनमास्क में बेजियस थे यह देखिए इतनी अच्छी जागी है यह देखिए ते अच्छी दांकी साजी है यह कृष्णा जी है यह शोजा जी कृष्णा जी कुड़ा आट रही है थैंक यू फ्रेंट